आपके पास moto e13 है या कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप sim इंसर्ट करके नेटवर्क की सेटिंग कैसे कर सकते हैं फ़ोन में। तो sim इंसर्ट करने के लिए आप यहाँ पे लेफ़्ट साइड में जो आपको sim ट्रे देखने को मिलेगी उसे आप ऐसे करके इजेक्टर के थ्रू निकाल लेंगे और अपनी दोनों sim को इस टाइप से लगा देना है। sim वन में कौन सी लगानी है, sim टू में ये देख लेंगे। बाकी यहाँ पे एक मेमोरी कार्ड आप ये लगा सकते हैं और इसको इंसर्ट कर देंगे। नेटवर्क आने का वेट कर लेंगे और अब जाना है आपको सेटिंग पे। इसके बाद नेटवर्क एंड इंटरनेट पे क्लिक करेंगे और इसके बाद कॉल एंड एसएमएस पे क्लिक करना है आपको। तो यहाँ पे कॉलिंग के लिए आप sim चूज़ कर लेंगे, जैसे मैं ऑलवेज आस्क कर देती हूँ ताकि अपने अकॉर्डिंग मैं कॉल कर सकूँ। एसएमएस के लिए sim चूज़ कर लेंगे और यहाँ पे वाईफाई कॉलिंग पे क्लिक करके इसे ऑन रखना है और सेम चीज़ जियो के साथ भी आप वाईफाई कॉलिंग को ऑन कर देंगे और इसके बाद बैक कर लेंगे। इसके बाद sim पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोनों के sim के लिए अलग अलग settings हैं, जैसे कि sim वन के लिए अलग, sim टू के लिए अलग। तो जैसे कि sim वन पे क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे आपको ये तो मैंने आपको बता ही दिया था कॉल और एसएमएस के लिए। मोबाइल डेटा आपका ऑन रहेगा, रोमिंग आप एक्टिव कर देंगे और इसके बाद यहाँ पे इसको ऑन रखेंगे और इसके बाद यहाँ पे डेटा लिमिट का ऑप्शन आ जाएगा, इसको आप सेट कर सकते हैं। वोल्ट कॉल आपका ऑन रहेगा, प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप पे आपका फोर जी वाला ऑप्शन ऑन रहेगा। ऑपरेटिंग वर्जन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। वाईफाई कॉलिंग मैंने ऑन करवा दिया था और वीडियो कॉलिंग आप ऑन रखेंगे और इसको भी ऑन रखना है ताकि ऑटोमेटिकली कहीं पे भी जाएँ तो आपका नेटवर्क सेलेक्ट हो जाए। और इसके बाद यहाँ पे एक बार क्लिक करके रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कर देना है। ये इसलिए करवाया मैंने कि आपका इंटरनेट अगर काम नहीं कर रहा है प्रॉपर तो आपका नेट काम करना चालू कर देगा। इतना करने के बाद यहाँ पे आपको बैक कर लेना है और सेम चीज़ आप जियो पे जाके जो जो सेटिंग मैंने वहाँ पे करवाई थी वो वो यहाँ पे कर लेनी है और ये वाला ऑप्शन ज़रूर ऑन कर देंगे। ड्यूरिंग डेटा ड्यूरिंग कॉल्स का मतलब ये होता है कि जब आप कॉल पे होते हैं तो कई लोगों का इंटरनेट काम नहीं करता है, ये ऑन कर देंगे तो आपका काम करना चालू कर देगा। जैसे कि अगर sim वन से आप कॉल कर रहे हैं तो sim टू का डेटा चलेगा और sim टू से कॉल करें तो sim वन का स्विच भी होता रहेगा। और इस पे जाके फोर जी कॉलिंग ऑन कर देंगे और ये चीज़ तो मैंने आपको बता दिया था, सेम चीज़ आप कर लेंगे। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, बैक कर लेना है। ये हो गई इतनी सेटिंग, ठीक है। और अगर नेटवर्क में ज़्यादा problem आ रही है तो एरोप्लेन मोड को आप ऑन करके एक बार ऑफ करेंगे, ठीक है, तो नेटवर्क की problem आपकी फिक्स हो जाएगी। तो इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आई बटन में प्लेलिस्ट है, चेकआउट कर लीजिएगा। तो वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।